यूपी पीसीएस 2020 का मेंस का पेपर था अभी जीएस वन की एनालिसिस करते हैं इसमें। इसमें अगर आप देखेंगे 200 नंबर का पेपर होता है ये। 10 क्वेश्चन आते हैं 125 वर्ड के और 10 क्वेश्चन आते हैं आपके 200 वर्ड के। ये वाले होते हैं 8 नंबर के, ये वाले होते हैं 12 नंबर के। इस बार जीएस वन पेपर में टोटल यूपी का 26 नंबर का पूछा गया है, टोटल 200 नंबर में से। ओवरऑल पेपर अगर आप देखेंगे जीएस वन का काफ़ी जो है इजी टू मॉडरेट लेवल पे था, बशर्ते आपने आंसर राइटिंग ठीक से करी हो और study for civil services ने जो आपको लगातार मेंस की मॉडल आंसर राइटिंग करवाई है, मैक्सिमम क्वेश्चन वहीं से थे। जिन लोगों ने भी लगातार हमको फॉलो किया हुआ है, जो हमारी फ्री प्लेलिस्ट है या फिर हमारे पेड ग्रुप में अगर आपने आंसर राइटिंग की हुई है, मैक्सिमम क्वेश्चन हमने आपके जो है करवा दिए थे। जब प्रिपरेशन कर रहे थे तभी हमने प्रैक्टिस करवाई थी लगातार। 2021 का मेंस का पेड ग्रुप जल्द खोलेंगे, अभी प्री का हम चालू करने जा रहे हैं 10 फरवरी 2021 से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये दोनों नंबर है पेड ग्रुप की क्वेरी के लिए, ठीक है। और आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं seven eight three eight six nine two six one eight पे। यूपी पीसीएस के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, प्री मेंस इंटरव्यू में पूरा का पूरा मटेरियल हमने study for civil services में दे रखा है। फ्री टेलीग्राम जरूर फॉलो करते रहिए अगर आप हमको यूट्यूब में फॉलो करते हैं। चलिए अभी पेपर की एनालिसिस देख लेते हैं। देखिए अब एक काम करूंगा मैं, 2018 का दो मेंस का पेपर हो गया यूपी पीसीएस, 2019 का हो गया, 2020 का हो गया। इन तीनों पेपर का with model answer complete explanation आपको जल्द यूपी पीसीएस जो है study for civil services channel पे मिल जाएगा। आप लोग लगातार देखते रहिए। फ्री टेलीग्राम अगर आप देखते रहेंगे तो वहां पे आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, नोटिफिकेशन इसका आ जाएगा, ठीक है। तीनों के 2018, 19, 20, जैसे ही 2020 के पेपर खत्म होंगे GS 1 2 3 4, ठीक है, इन तीनों के जो है हम यहाँ पे तीनों साल के आपको दे देंगे। 240 क्वेश्चन ये बने, ये हम आपको पूरा कंप्लीट करवाएंगे। अच्छा एक चीज और है यहाँ पे एनालिसिस की, ये जो जीएस पेपर वन है इसमें कई सारे जो है कुछ कुछ क्वेश्चन यहाँ पे आ, ये यूपीएससी के previous year question से आए थे और प्लस यूपी पीसीएस के भी previous year question से आए हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा उसकी लैंग्वेज चेंज कर दी गई है। आंसर आप हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख सकते हैं, सारे प्रश्न अनिवार्य हैं यहाँ पे, सबकी शब्द सीमा लिखी हुई है यहाँ पे। और इसमें देखिए वर्ल्ड हिस्ट्री से इस बार दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। वर्ल्ड हिस्ट्री का थोड़ा सा वेटेज बढ़ा है, हमने वर्ल्ड हिस्ट्री के जो कंप्लीट एक पापा वीडियो दिया था उसी से क्वेश्चन है। कई सारे हमने इसमें देखिए जो सिलेबस में लिखे थे ना पॉइंट, उससे इस बार डायरेक्टली क्वेश्चन बने हैं, वो हमने ऑलरेडी करवा दिए थे। तो पॉइंट वाइज सिलेबस की जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमने पेड ग्रुप में आपको दिए थे सारे नोट्स, उससे आप अगर डायरेक्टली आपने पढ़े होंगे तो सारे क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करके जरूर आए होंगे। जल्दी से बताइए आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आए हैं, किसमें कितने जो है आपने जो है छोड़ दिए क्वेश्चन। सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है जीएस पेपर में कि आप पूरे के पूरे 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो, मतलब वहां लिख के आ जाओ ये।
पहला क्वेश्चन है town planning of Harappan civilization period. अगर आप बेसिक बुक्स चालू करते हो जब, तभी ये सब सारे फीचर आपको पता होते हैं। इसीलिए हमारे प्री ग्रुप में भी मैं आपको बोलता हूँ, बेसिक फोकस जो है आप जरूर रखिए, बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी जो है सारे टॉपिक की क्लियर होनी चाहिए। अब देखिए एकदम बेसिक सा क्वेश्चन है ये, एक राइट अ नोट, मतलब यहाँ पे कोई क्रिटिकली एग्जामिन नहीं करना है। अच्छा, इसमें जो क्वेश्चन की भाषा होती है, इवेल्युएट क्या होता है, डिफाइन क्या होता है, क्रिटिकली एग्जामिन क्या होता है, नोट क्या होता है, डिस्कस क्या होता है, एनालिसिस क्या होता है, ये सारी चीजें हमने एक वीडियो में बताया हुआ है। देखिए आप यूट्यूब में जाके अगर types of question study for civil services search करेंगे तो देखिए ये वाला आपको आ जाएगा। इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा जो लोग यूपीपीसीएस मेंस देने जा रहे हैं या फिर 2021 की तैयारी कर रहे हैं, तो उससे देख के यहाँ पे आराम से लिखा जा सकता है। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है ये। ये views of Gandhi ji on varna system, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले आ चुका है ये ऑलरेडी, ठीक है, इसकी हम एनालिसिस देंगे, टेंशन मत लीजिए। उसके बाद ये foreign policy of Mussolini, leader of fascism in Italy, ये वाला हमने नोट्स में कवर करवाया। नोट्स हमने बिल्कुल वर्ल्ड हिस्ट्री के टू द पॉइंट दिए हैं। वीडियो अगर आपने देखा होगा पापा वीडियो, आप आराम से करके आए होंगे यहाँ पे, ठीक है। दो क्वेश्चन इस बार वर्ल्ड हिस्ट्री के पूछे गए हैं। Advantages of India being a composite culture society, ठीक है, इसका ये क्वेश्चन पूछा था। Critically examine contributions of major women organisation in contemporary India, ठीक है, यहाँ पे क्रिटिकली एग्जामिन लिखना है, तो यानी कि आपको यहाँ पे सिर्फ जो है फेवर वाली चीजें, प्रो वाली नहीं बतानी है, पूरे उसके एनालिसिस चाहिए यहाँ पे 360 डिग्री, क्या प्रोज है, क्या जो है एग्जाम हुआ है कंट्रीब्यूशन, क्या क्या चैलेंजेस आए हैं, क्या क्या यहाँ पे कठिनाई आई, सारी चीजें। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन भी रिपीटेड है, critically examine whether growing population is the main cause of poverty और poverty is the main cause of population increase in India, ये क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है। कोई मतलब ये है, जो लोग भी मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनको यूपीएससी के जो मेंस के previous year क्वेश्चन है जो कि करंट से रिलेटेड नहीं है, ठीक है, और जो है आपको वो जरूर देखने चाहिए जब से पैटर्न बदला है 2013 के बाद से। और यूपी पीसीएस के 2018 वाले के, के 18 19 20 वाला भी देख लेना जो 2021 की तैयारी करने जा रहे हैं। ये question divide UP into major physical regions and describe the geographical features of Bhabar and Terai region. एक मैंने वीडियो बनाया ज्योग्राफी ऑफ उत्तर प्रदेश, पूरा का पूरा वही वाला अगर वीडियो देख लिया होता आधे घंटे का पूरा क्वेश्चन आप यहाँ पे लिख सकते हैं आंसर। स्मार्ट सिटी क्वेश्चन तो अब पुराना हो चुका है, फिर भी इसमें पूछा है फिर से क्या होता है स्मार्ट सिटी, और मेन कैरेक्टरिस्टिक ईस्टर्न यूपी की जो स्मार्ट सिटी सिलेक्ट हुई है वो, ठीक है, ये हमने करवाया हुआ है। इसका क्वेश्चन प्री में भी आया था अगर आपको याद हो, यूपी पीसीएस 2020 के प्री में भी आया था, कितने यूपी में स्मार्ट सिटी है। फिर ये बुंदेलखंड टूरिस्ट सर्किट जो यहाँ पे डेवलप कर रही है उत्तर प्रदेश की सरकार, उसकी लोकेशन के बारे में और प्लस जो है मेजर जो टूरिस्ट प्लेसेस है वो आपको डिस्क्राइब करना है। ये ऑब्वियस सा क्वेश्चन होता है, हर बार बुंदेलखंड पे पूछता ही है। यूपी की गवर्नमेंट का फोकस रहता है बुंदेलखंड में भी और यूपी आयोग का भी। ये क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें कोई ऐसा कठिन क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ जो सिलेबस के GS1 पॉइंट में लिखा हुआ है वो आपको यहाँ पे दे दिया है। फ्रंटियर क्या होता है और बाउंड्री क्या होता है with special reference to India, इसका पूरा एक वीडियो में मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। और मेंस के आपको जो पेड ग्रुप में जिन लोगों ने पॉइंट वाइज नोट दिए उनको मिला भी होगा।
फिर ये है क्रिटिकली एग्जामिन करना है जो इम्पैक्ट हुए वेस्ट के इंडियन एजुकेशन पे, ठीक है। ये वाला भी नॉर्मल सा क्वेश्चन है, ये क्या क्या जो है एक्सपेंशन किया ब्रिटिश रूल ने वेलेस्ली के अंडर में, बहुत ज़्यादा यहाँ पे सारी चीज़ें करी हैं, ठीक। आपको याद होगा सब्सिडरी अलायंस और ये सारी चीज़ें जो है वेलेस्ली के अंडर में किया गया था। तो जो जो मेजर पॉइंट थे आप यहाँ लिख सकते हैं। फिर ये देखिए वर्ल्ड हिस्ट्री का दोबारा क्वेश्चन आ गया फ्रेंच रिवोल्यूशन का, तो एक फ्रेंच वाला आ गया और एक इटली वाला आ गया, ठीक है। क्या कौन जैकोबियन थे, क्या रोल था इनका, मतलब नॉर्मल सी चीज़ें आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग पता होनी चाहिए। वर्ल्ड हिस्ट्री का जो हमारा पापा वीडियो है ना, हमने उतना ही कराया जितना मेजर जो आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो जाए, ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं। वर्ल्ड हिस्ट्री तो ऐसे जानने बैठोगे तो बुकें जो है नहीं खत्म हो पाएंगी, ठीक है। उसमें इतना जो है आपको आउटपुट नहीं मिलेगा, उतना पढ़िए जितने में सिलेक्शन हो जाए, जितने में आप जो है कीवर्ड मिल जाए और जितने में आप आंसर लिखने की जो है कंडीशन में आ जाए। देखिए ये वर्ल्ड हिस्ट्री पापा वीडियो by study for civil services, अगर आप इसमें सर्च करेंगे यूट्यूब में तो एक वीडियो इंग्लिश में है, एक हिंदी में है, बस इतना देख डालो, सारे कॉन्सेप्ट सारे बेसिक पॉइंट आपको पता चल जाएंगे। फिर ये वाला क्वेश्चन जो है critically examine the concept of nation nation and citizenship in context of communalism, ये वाला भी पॉइंट से रिलेटेड है, बस यहाँ पे थोड़ा सा क्रिटिकली एग्जामिन करना है। GS1 वाले से जो है पॉइंट से, मतलब इस बार जो एक्चुअली सिलेबस में दिया था वहां से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे हैं, कई बार जो है एनालिटिकल क्वेश्चन पूछ रहे थे अभी तक। फिर ये लिबरलाइजेशन डायरेक्टली पूछ लिया है, कैसे ये इंडियन सोशल कल्चर को इफेक्ट कर रहा है, सोशल स्ट्रक्चर को, ये हमने कराया हुआ है सोशल इश्यूज में अपने GS1 की प्लेलिस्ट में आप देख लीजिएगा। फिर यहाँ पे ये पूछ रहा है क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं ग्रेजुअली जो सोर्सेज है इरिगेशन के उत्तर प्रदेश में, ये वाले में बताना है आपको, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो है आप क्या क्या कॉजेज होते हैं वोल्केनिक इरप्शन के और कौन कौन से लैंड फॉर्म जो है यहाँ पे डिपोजिशन ऑफ इट्स लावा, यानी कि जो डिपोजिशनल फीचर होते हैं वो डायरेक्टली पूछ लिया है। तो अगर आप देखेंगे तो GS1 paper के लिए आपको ये एनसीईआरटी सबसे इंपॉर्टेंट वाली कौन सी है, एटलीस्ट क्लास 11 की जो दोनों बुक है वो, ठीक है, कम से कम ये वाली दोनों जरूर। फिर इसके बाद ये इंडियन ओशियन से रिलेटेड, ये इंडियन ओशियन में एक्चुअली कई सारे रिसोर्सेज हैं, तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सारे देश चाह रहे हैं जितना ज़्यादा ज़्यादा वहाँ के रिसोर्स का एक्सप्लॉयटेशन कर दें और यूटिलाइज कर लें अपने देश के उत्थान के लिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पे उसकी वजह से कई सारी इकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हो गई हैं, तो वो सारा आपको बताना है यहाँ पे। ये वाला हमने बनाया हुआ है और इस पर क्वेश्चन भी कराया हुआ है। रिवर्स माइग्रेशन क्या होता है, माइग्रेशन क्या मतलब कि भैया लोग जॉब अब खोजने बाहर जाते थे, रिवर्स का मतलब हो गया वो वापस आ रहे हैं। वो कोविड के चक्कर में हुआ है। जब देखिए कोविड जो है, कोविड में रिवर्स माइग्रेशन जो है अगर आप देखेंगे तो आज़ादी के बाद जब पार्टीशन हुआ था, ठीक है, उसके बाद जो सबसे बड़ा माइग्रेशन था उसके सेकंड नंबर का कोविड का है माइग्रेशन, माइग्रेशन अलग चीज़ है, माइग्रेशन मतलब लोग मूव कर रहे हैं, रिवर्स माइग्रेशन मतलब वापस आ रहे हैं। लेकिन अगर आप ओवरऑल माइग्रेशन देखेंगे कितने लोगों ने माइग्रेट किया एक जगह से दूसरी जगह, तो आज़ादी में सबसे ज़्यादा लोगों ने माइग्रेट किया था, टोटल नंबर की बात हो रही है। और कोविड में नंबर टू पे है ये ये पेपर में निकला था, काफ़ी इसमें चर्चा हुई थी, इसीलिए क्वेश्चन है ये। ग्लेशियर का क्या रोल होता है जो लैंड फॉर्म्स होते हैं हाई माउंटेन एरिया में उनको शेप करने में। तो ये सारे क्वेश्चन है, इनके एनालिसिस देते रहेंगे। फ्री टेलीग्राम जरूर फॉलो करते रहिए। 2021 का मेंस हम फुल पेड ग्रुप जिसमें कि G S one two three four के कंप्लीट पॉइंट वाइज नोट्स होंगे, प्लस एसे का पूरी तैयारी कराएँगे, हिंदी का। एसे में अभी आपने, अभी मैं वीडियो दिखाऊँगा आपको, एक अभी हमारी टीम बना रही है, सारे के सारे एसे हमने जो है टॉपिक वाइज करा रखे थे जो इस बार पूछे गए हैं। हिंदी में पूरा का पूरा जो है paper study for civil services की प्लेलिस्ट से आया है। GS वन में आप देखिए मॉडल आंसर जो हमने कराए हैं सारे आपको क्वेश्चन वहां पे। जल्द हम लोग 2021 का पेड ग्रुप स्टार्ट करें। फ्री टेलीग्राम हमारा जरूर फॉलो करते रहिए, जो भी GS वन, जो भी मतलब यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं और study for civil services को फॉलो करना चाहते हैं। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद।